हेलो एवर्यवरेण वेलम बैक तो माय चैनल तो आज की स्यूरी में हम सिखेंगे हमारे आखों के आसपास रिंकल सा जाते हैं पक्षिने नहीं सा जाते हैं उससे हम एक्सरसाइस कैसे धूर करें तो देखें हाँ पर सबसे पहले हमारे जो मसल्व हैं उनको एक्टिव करने के कि अपने आपको के आस पास तो देख रहा हूं कि हमें फिंगर की मतंद से इस तरह से टैप कर लेना है और यहां पर दिए आज आप लोगों पूसां त्री एक्सरसाइज की ओं नहीं कर तो सबसे पहले को ऑपकी जो आँखें उसको भीडिया है आपको तो एक टू टेन टाइम आप इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं अब यहां पर करेंगे हम दूसरा एक्सरसाइज तो देखिए इस तर से अपने हाथों को आपने जो आएब्रो है वहाँ पर हमें रखना है त्रीदिंग के जस्ट उपर रखना है और přिर से अमें जो आइस से उस open close करेंगे तो ऐसे करने से हमारे जो किनारे एक पने रेक्सराइज को को चीनारे जो ऐसे जो आपकी थ्रैलिंग है वो नीचे नहीं आएगी अपने सेफ में ही बनी रहेगी आप करते हैं तीसरे एकसरसाइज तो देखे माउथ को आपको इस तरह से बना लेना है और नीचे की तरफ भी को डाउन करना है और आप देख पार हैं यहाँ पर अपनी जो स्कीन है उसे ऊपर की तरफ खीच रही हूं आपको यह महसूस होगा और हलका आपको पेंग भी हो सक अबटा है ऐसा करने से बट इस एक एकसर साइज से आपके जो चिक्स के आसपास के जो काल है वो भी टाइट होने लगेंगे प्लस आपके जो आखों के नीचे पपिने शारे हैं रिंकल से हैं वो भी होना शुरू हो जाएगा और तीसरा बेनिफित यहाँ पर है कि आपके यह लिप्स के कॉर्णर होते हो वहाँ पर जो एक लाइन क्लियर हो जाती तो वह भी रिवी हो जाएंगे तो यह मैंने यहाँ पर आपको त्री एकसरसाइज बताएं वापस फिर से हम इस एकसरसाइज को रिपीट करेंगे अपनी जो आई से विसे फोपन प्लोज ओपन करे है और दिन में दो टाइम किजिएगा मॉर्णिंग और इवनिंग अगर समय नहीं है आपके पास तो एक टाइम तो जरूर आप इस एकसरसाइज को किजिएगा आप देखेंगे कुछी दिन में आपका जो आपको क्यास पास अगर फिनिश है तो वह भी हो जाएंगे तो यह है यह था हमाराज का चोटा सवीडियो आई ओप आप विडियो पसंद आया हो तो प्लीज विडियो को एक लाएक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसी तरह कि और भी अच्छी वीडियो देखने के लिए ताकि और भी अच्छी वीडियो में आप लोगों फिलिद क कर रहा हूं कि यह था हमरा आज के छोड़ी आई हो आप लोगों अच्छा लगए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक अच्छेनों को सब्सक्राइब जरू करें आए टेक क्या है नियुक्त वीडियो में अच्छ ऑ्रुश्ट श्ब करें ओड़े नियुक्त वीडियों के लोगे रहे होगा है